क्लिक दे बेल आइकोन और नेवर मिस अदर अदर अपडेट प्रॉम पॉलिविट स्पाई डिरेक्टर कभीर खान जिन्होंने हमें रेडियो सॉंग के जरिये सेलिब्रेशन करना सिखाया उसके बाद उन्होंने नाच मेरी जा में भाई हुट करना सिखाया और अब वो अपने अगले सॉंग तिनका तिनका दिल मेरा में हमें ये बात पर सोचने के लिए मजबूर करते हैं कि आखिर जंग क्यों होती है क्यों अपनों को अपनों से दूर बिछर कर जाना पड़ता है मैं हूँ राहुल भोज और सॉंग रिलीज हो चुका है तिनका तिनका दिल मेरा जिसे स्वर दिया है रहत फतेली खान सहाब ने और इसे कंपोज किया है प्रितमदा ने बताऊंगगा सारी बाते की Bollywood Spy को कैसे लगाए सॉंग क्या है रियाक्षन सारी बाते एक्स्वीबली ओन जब बॉलीवेड स्पाई सॉंग की जब शुरवात होती है तो इतना जदा emotional है इतना जदा sentimental है की मेरे रोमटें ख़ड़े होगए स्क्रीन खुलती है और हम देखते हैं सल्मान खान का कैरेक्टर और सोहिल खान का कैरेक्टर यानि की लक्षमण सिंग बिष्ट और भरत सिंग बिष्ट भरत जंग पर जा रहे हैं, लक्षमन रो रहे हैं, उन्हें रोपने की कोशिश कर रहे हैं और यह बहुत ज़दा तची है, इमोशनल है और वहीं हम देखते हैं लेट उमपुरी सहाब की एंट्री जो कि मैंने आपको बताया तुरहंट सीन एक्तम से फ़नी बनने लगता है सोहिल खान का कैरेक्टर सलमान खान के कैरेक्टर को चीर अप करने की कोशिश करता है वो एक फ़नी सा डांस स्टेप करते हैं और इससे सलमान खान के चेहरे पर एक हसी आती है और हम देखते हैं कि फ्लेश बैग जाता है जहांपर सलमान और सोहिल का कैरेक्टर एक बड़ी सी स्क्रीन के आगे जो एक परदे की होती है उसके आगे खड़े होकर वो डांस स्टेप कर रहे हैं I guess यह उनका सिगनेचर स्टेप है भरत लक्षमन को छोड़के जा चुके है और लक्षमन बिलकुल अकेले हैं तनहाई में घूम रहे हैं वो उन मोमेंट्स को जीने की कोशिश कर रहे हैं जो उन्होंने भरत के साथ बिताए चाहे वो क्लिफ से जम करना हो चाहे वो बस में जाना हो या सारे moments, वो सारे उन moments को अकेले जीते हैं और यहां पर हम सल्मान की acting को देख सकते हैं कि वो बहुत ही जादा mature way में उस चीज को portray कर रहे हैं हाला कि character उनका man child का है लेकिन वो साफ पता चल रहा है कि सल्मान अब एक बहुत ही जादा natural actor बन चुके है अभी तक तो director ने हमें सिर्फ लक्षमन की side की story बताए कि लक्षमन को कैसा feel हो रहा था जब भरत उनको छोड़के गए अब director का focus जाता है भरत की कहानी पर जहां पर भरत पहुँच चुके हैं जंग के मैदान पे मैं बता दो यह जंग का जो मैदान बनाया गया है मतलब जहां पर यह shooting हुई है यह लदाख में हुई है लदाख का extensive location हम देखते हैं natural beauty देखते हैं वहां पर जो सोहेल खान का character है भरत वो जग में घिरा हुआ है दुश्मन है चारों तरफ गोली बारी चल रही है विसपोट हो रहे हैं और सोहिल खान का character यानि की भरत बहुत ही बहादूरी से अपने दुश्मनों का सामना कर रहा है सौंग का यह जो portion है यह बहुत ही जादा रूहों में कमपन पैदा करने वाला है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक पहार की चोटी पर जगतपुरा के लोग इखटा हो रखे हैं वहाँ पर ओमपुरी सहाब भी हैं सलमान खान भी हैं और सलमान खान का character शद्धांशली अर्पित कर रहा है तो इसका मतलब साफ है कि शायद जो भरत है यानि कि सोहिल खान का character है वो अब नहीं रहा वो अब expire हो चुका है सौम के कुछ आखरी के moments हैं वो सच में दिल को दहलाने वाले हैं और रूम में कमपन पैदा करने वाले हैं अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सोहिल खान का character एक जूतो की दुकान पर है वो जूते खरीदना चाहते हैं लेकिन उनके पास पैसे नहीं है फिर उसके बाद हम देखते हैं सेम वही जूते जो सोहिल खरीदना चाहते थे वो सल्मान खान कैरी करते हुए घूम रहे हैं रो रहे हैं पिलक रहे हैं भरत की याद में और उसके बाद जो सीन है वो सच में सच में जादा टची है तो यह था हमारी तरफ से कुछ emotional सा कुछ sentimental सा review की हमें कैसा लगा यह song मुझे तो बहुत जादा emotional और feeling लगी और घुसबंग जाए आपको क्या लगता है आपको कैसा लगा पहले वीडियो देखे उसके बाद नीचे कमेंट सेक्शन में बिंदास कमेंट कीजिए क्योंकि चैनल आपका अपना चैनल है बॉलिवुड स्पार जो की पहुंचाता है सबसे तेज and exclusive news of Bollywood